madhya pradesh के khargone में Kashmir जैसा नजारा देखने को मिला। हर तरफ सफेद बर्फ की चादर नजर आई।
जमीन पर सफेद बर्फ की चादर दिखाई दी। ऐसा लगा मानो एमपी के khargone में Kashmir जैसा नजारा हो। हर तरफ बर्फ ही बर्फ दिखाई दी। दरअसल khargone के पहाड़ी गांव काकोड़ा में तेज हवा और बारिश के साथ ओलावृष्टि की वजह से जमीन पर बर्फ की चादर बिछ गई।
पूरी धरती सफेद हो गई है। यहाँ पे इतना गार गिरा है कि जमीन दिखने के लायक नहीं रही है।
मौसम में इस बदलाव से किसानों को भारी नुकसान झेलना पड़ा, फसल बर्बाद हो गई। किसानों का कहना है कि गेहूं और चने की कटाई चल रही थी, लेकिन बेमौसम बारिश की वजह से फसल तबाह हो गई। अब किसान अपने नुकसान की वजह से परेशान हैं और मुआवजे की मांग कर रहे हैं। अचानक मौसम में बदलाव से लोगों को गर्मी से तो राहत जरूर मिली है, लेकिन किसानों के चेहरे पर भी चिंता की लकीरें साफ नजर आई।
उधर जम्मू कश्मीर के गुलमर्ग में एक बार फिर बर्फबारी शुरू हो चुकी है, जिसकी वजह से पारा तेजी से लुढ़क गया है।
और गुलमर्ग की पहाड़ियां बर्फ की सफेद चादर से ढकी नजर आई। वहां की सड़कें तो बर्फबारी की वजह से मानो गायब ही हो गई, क्योंकि सड़कों पर 1 से 2 फीट तक बर्फ की परत जम गई। बर्फबारी की एक वीडियो में तो आसमान से बर्फ गिरती हुई नजर आई, जिसको देखकर ऐसा लगा मानो ये बर्फ नहीं रुई के फाई हो, जिसकी वजह से सैलानियों के चेहरे तो खिल गए, लेकिन बर्फबारी की वजह से रास्ते बंद होने से लोगों की मुसीबत भी बढ़ गई।
उधर madhya pradesh के मंडला और सतना में भारी बारिश की वजह से जगह जगह जलभराव हो गया है, जिसने लोगों की मुसीबत बढ़ा दी है।
क्योंकि सड़कें तालाब में तब्दील हो गई। वहां से आए एक वीडियो में तो सड़क किनारे खड़े स्कूटर और मोटरसाइकिल पानी में आधे डूबे नजर आए। madhya pradesh के मंडला में महज 2 घंटे की बारिश से हालात इस कदर बिगड़ गए कि सड़कों से लेकर लोगों के घरों तक में पानी ने कब्जा कर लिया। ऐसा ही हाल madhya pradesh के सतना का भी रहा। वहां तो मूसलाधार बारिश के साथ ही ओले भी गिरे, जिसकी वजह से फसल समेत कई कच्चे मकानों को नुकसान पहुंचा। madhya pradesh के कई जिलों में अगले 2-3 दिनों तक मौसम का मिजाज इसी तरीके से रहने की संभावना है।
बांग्लादेश के मदारीपुर में सड़क हादसे से अफरा तफरी मच गई, जहां एक बस हादसे का शिकार हो गई। इस हादसे में 17 लोगों की मौत हो गई तो कई लोग घायल हो गए।
बताया गया कि ये बस हादसा मदारीपुर के एक्सप्रेसवे पर हुआ। तेज रफ्तार से आती हुई बस का पहिया फट गया, जिसके बाद ड्राइवर ने बस से कंट्रोल खो दिया, जिससे बस तेज रफ्तार से खाई में जाकर गिर गई। जिस वक्त यह हादसा हुआ उस वक्त इस बस में कई यात्री सवार थे। अचानक से चीख पुकार होने लगी। जिसने भी इस हादसे को देखा उसके रोंगटे खड़े हो गए, क्योंकि इस हादसे में बस के परखच्चे उड़ गए। बस की छत हादसे के बाद उड़ गई, तो वहीं बस के अंदर लगी हुई सीटें उखड़ गई। हादसा कितना जबरदस्त था वो बस की हालत देखकर अंदाजा लगाया जा सकता है। हादसे के बाद चीख पुकार सुनकर आसपास के लोग मौके पर पहुंचे और यात्रियों को बस से बाहर निकालना शुरू कर दिया। बताया गया कि इस बस हादसे में 1.5 दर्जन से ज्यादा लोगों की मौत हो गई। वहीं कई लोग गंभीर रूप से घायल हो गए, जिनको अस्पताल में भर्ती करवाया गया। वहीं हादसे में अपनों को खोने के बाद लोगों का रो रो कर बुरा हाल था। दरअसल ये बस खुलाना से ढाका जा रही थी, तभी मदारीपुर में एक्सप्रेसवे पर यह दर्दनाक हादसा हो गया।